हेलो दोस्तों, नमस्कार। ओमी टेक्निकल यूट्यूब चैनल के माध्यम से समस्त EPS 95 पेंशनर्स भाई बंधु, आप सबका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं आज 19 अप्रैल को बरेली में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बैठक संपन्न हुआ है। उस बैठक में किन किन बातों को सामने रखा गया है और किन किन बातों के ऊपर डिसीजन लिया गया है बहुत ही सख्ती के साथ में। चलिए दोस्तों, मैं फटाफट से उस वीडियो को शुरू करता हूँ। दोस्तों, यह प्रेस नोट है जो बरेली उन्नीस अप्रैल EPS 95 पेंशनर्स की बैठक रोडवेज पुराने बस स्टैंड पर संपन्न हुई, जिसकी अध्यक्षता श्री ए के अरोड़ा मंडल अध्यक्ष ने की। बैठक में सर्वसम्मत से प्रस्ताव पारित किया गया कि प्रांतीय सम्मेलनों की कोई आवश्यकता नहीं है, यदि कोई आंदोलन किया जाए तो दिल्ली में किया जाए। जो धन और समय प्रांतीय सम्मेलनों में व्यय हो उसे पूरी ताकत के साथ दिल्ली धरने, अनशन अथवा आमरण अनशन पर खर्च किया जाना उचित होगा। यह भी प्रस्ताव पारित किया गया कि दिल्ली धरने में सांसदों को आमंत्रित किया जाए और विशेषकर उन्हें जो संसद में ईपीएस पेंशनर्स की मांग को समय समय पर उठाते रहे हैं। बैठक में मथुरा सांसद श्रीमती हेमा मालिनी जी के प्रति कृतज्ञता व्यक्त की गई, जो आज तक की आज तक भी वृद्ध पेंशनर्स के साथ उनकी मांगों के समर्थन में डटकर खड़ी हैं। बैठक को संबोधित करते हुए जिला अध्यक्ष श्री सुधीर उपाध्याय जी ने कहा कि यह दुख की बात है कि सरकार वृद्ध पेंशनर्स की न्यूनतम pension वृद्धि रुपये सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए और निःशुल्क चिकित्सा सुविधा की मांग मंजूर नहीं कर रही है। दो दो बार माननीय प्रधानमंत्री जी आश्वासन दे चुके हैं, लेकिन नतीजा जीरो है, जबकि सैकड़ों पेंशनर्स रोज आर्थिक अभाव में समुचित इलाज न मिलने के कारण दुनिया से विदा हो रहे हैं। सरकार कितनों पेंशनर्स का और बलिदान चाहती है। बैठक में प्रांतीय समन्वयक श्री कौशल किशोर चतुर्वेदी ने संगठन की मजबूती और विस्तार पर बल दिया। उन्होंने प्रांतीय संगठन में गुटबाजी को अनुचित बताते हुए उसकी निंदा की। और सी आर एस गुप्ता ने कहा कि यदि देश के 10% सांसदों ने भी संसद में न्यायालय के लिए पेंशनर्स की आवाज़ उठाई होती तो हमें न्याय मिल चुका होता। सैयद आरिफ हुसैन ने कहा कि हमें बरेली के सांसदों के घरों के सामने अपनी मांगों के लिए धरना प्रदर्शन करना चाहिए। अध्यक्षीय उद्बोधन में मंडल अध्यक्ष श्री ए के अरोड़ा ने लखनऊ सम्मेलन के लिए गए फैसले से अवगत कराया। श्री अरोड़ा ने कहा कि माननीय सुप्रीम कोर्ट से भी न्याय मिलने में देरी हो रही है, जबकि न्यूनतम pension वृद्धि का मामला सरकार लंबा खींचना चाहती है, जो स-, सरासर बूढ़े पेंशनर्स के साथ अन्याय है, लेकिन हम फिर भी अपने राष्ट्रीय नेताओं के निर्देशों का इंतजार करेंगे और जैसा निर्देश होगा उसका पालन किया जाएगा। बैठक के अंत में कश्मीर में शहीद हुए बरेली के लाल सौरभ सिंह को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए दो मिनट का मौन रखा गया। दिवंगत आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की गई और शोकाकुल परिवार को इस असीम दुख को सहन करने की शक्ति ईश्वर प्रदान करे, यह विनती की गई। सुधीर उपाध्याय, जिलाध्यक्ष EPS 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति बरेली उत्तर प्रदेश, उनका मोबाइल नंबर भी है यहाँ पे और कुछ तस्वीरें भी हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ये रही कुछ तस्वीरें और कुछ वीडियोस भी हमारे पास हैं। और जो ये वीडियो है तो वीडियो मैं अपने अलग वीडियो बना दूंगा, वीडियो के ऊपर ही आप उस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा शुरू से लेके लास्ट तक। ये कुछ वीडियोस भी इसमें हैं। और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था। आपको ये वीडियो और जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। साथ ही साथ मैं और आपको बता दूं कि EPS 95 pension से संबंधित छोटी या बड़ी किसी भी प्रकार की जान जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल की घंटी को प्रेस कर लें ताकि आपसे हमारे द्वारा जितनी भी जानकारी होती है कोई छूटे ना। चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।